हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। और फिर हाजिर हूँ आप लोगों के सामने waste material का टॉपिक लेके। और ये waste material हमें मिलता कहाँ से है दोस्तों? ये waste material मिलता है हमारे रसोई घर से। और किस तरीके का waste material होता है सारी ही जानकारी इस वीडियो में आज हम देने वाले हैं। वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो अगर थोड़ी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और दोस्तों आप मुझे कमेंट्स भी कर सकते हैं। ये waste material हमारे रसोई घर से ही निकलता है और आए दिन निकलता रहता है। और क्या ये waste material में पौधे ग्रो करते हैं, सारी ही जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। कौन-कौन से पौधे इसमें लगे हुए हैं, चलिए देख लेते हैं मेरे garden में ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं और किस प्रकार के पौधे इनमें लगे हुए हैं। तो सबसे पहले मैं शुरुआत कर रही हूँ। ये देखिए, ये है हमारा पेंट का डिब्बा। ये जो हमारे घर में वाइट वॉश होता है उसके दौरान हमारे घर में निकलता है ये पेंट का डिब्बा। और आप देखिए इस पेंट के डिब्बे में मेरा पौधा कितनी खूबसूरती के साथ जो है ग्रो कर रहा है। इसमें जो है मैंने दो पौधे लगा दिए। आप देखिए पौधे की, ये देखिए कितना अच्छा, कितना विशाल पौधा इसमें बन गया है। इसमें मैंने लगाया हुआ है ये बोट लिली का प्लांट, जिसे रियू भी बोलते हैं, और ये है डेविल बैकबोन। दोनों ही प्लांट जो है कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाते हैं और ये डिब्बे जो है बहुत ही मजबूत होते हैं। तो आप इन प्रकार के पेंट के डिब्बों को बिल्कुल भी कूड़े कचरे में मत फेंकिए दोस्तों, आप इनका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग जो है कर सकते हैं। ये है पाँच लीटर का तेल का डिब्बा और बहुत ही मजबूत होता है। काफ़ी लंबे समय से जो है ये प्लांट मेरा इसमें बना हुआ है। ये देखिए, ये कड़ी पत्ता का प्लांट इसमें लगा हुआ है, जिसे मीठा नीम भी कहते हैं। तो waste material में जो है आप ये पौधा भी आराम से लगा सकते हैं और बहुत ही अच्छे से ये पौधा जो है चलता रहता है। और मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए, ये है हमारा सोन पापड़ी का डिब्बा। ये देखिए, जो बिस्किट का और सोन पापड़ी का डिब्बा होता है वो डिब्बा है और उसमें लगा हुआ है मेरा ये रियू का प्लांट। तो ये waste material जो है हमारे घर पे ही उपलब्ध होता है। अब बच्चे जो हैं बिस्किट वगैरह खाते ही हैं। दीपावली में सोन पापड़ी जो है बहुत अधिक मात्रा में हमारे घर में आती है। तो आप इन डिब्बों का भी यूज़ कर सकते हैं। आप इन डिब्बों को मत फेंकिए, आप इनमें कोई भी पौधे आराम से लगा सकते हैं। तो देखिए कितनी खूबसूरती के साथ ये बिस्किट के डिब्बे में जो है ये पौधा जो है ग्रो कर रहा है। और मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए, ये है हमारे घर में छोटी सी तेल की बॉटल और जिसे मैंने कट किया हुआ है और कट करके देखिए इसमें मैंने लगा दिया है ये रियू का प्लांट, जो कि बहुत अच्छे से देखिए इतनी नन्ही सी बॉटल में जो है ये रियू का प्लांट जो है ग्रो कर रहा है। तो इन छोटी-छोटी आधा इंच की बॉटल में भी जो है ना पौधे बहुत ही अच्छे से ग्रो कर जाती हैं। तो आप ये मत सोचिए कि ये छोटी-छोटी नन्ही नन्ही बोतलें हैं या नन्ही नन्ही चीज़ें हैं तो इनमें पौधे ग्रो नहीं करते हैं, इनमें पौधे आराम से ग्रो करते हैं फ्रेंड्स। तो आप जो है इनमें ये रियू का प्लांट भी लगा सकते हैं।
ये देखिए, ये भी निकला हुआ दाल का डिब्बा है और दाल के डिब्बे में मैंने लगा दिया है रेन लिली। और देखिए रेन लिली का पौधा इस दाल के डिब्बे में बहुत ही अच्छे से जो है ग्रो कर रहा है। तो अगर आपके घर में जो है दाल के डिब्बे तो होते ही हैं, अगर थोड़े से भी वो लगते हैं आपको बेकार हो रहे हैं या टूट रहे हैं कहीं से, तो आप उनको कूड़े कचरे में मत फेंकिए, आप उनमें पौधे आराम से लगा सकते हैं। देखिए ये रेन लिली का पौधा कितना खूबसूरत नज़र आ रहा है इस बेकार के डिब्बे में। और ये देखिए, ये जब हम लोग खाना मंगवाते हैं ना फ्रेंड्स अपने घर में, जैसे ऑनलाइन कुछ मंगवाते हैं, तो इस तरीके के डिब्बे की पैकिंग में ही वो खाना आता है। तो मैं इन डिब्बों को भी नहीं फेंकती हूँ, देखिए इनमें भी मैं पौधे लगा देती हूँ। तो ये मैंने एक रियू का प्लांट लगा दिया और ये एक जेट प्लांट की कटिंग लगा दी। तो देखिए जेट प्लांट कितनी खूबसूरती के साथ जो है इसमें ग्रो कर रहा है। तो आप इस तरीके के जो डिब्बे होते हैं उनको भी आप मत फेंकिए। अगर आपके घर में इस तरीके का ऑनलाइन खाना आता है तो आप उन डिब्बों को यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये ऑयल का डिब्बा है फ्रेंड्स। ये देखिए जो हमारे घर में तेल आता है ना, तो दो लीटर पाँच लीटर इस तरीके के डिब्बों में हम लोग कभी-कभी मंगवा लेते हैं। तो ये डिब्बे बहुत ही मजबूत होते हैं। और देखिए मैंने इसको एक खूबसूरत सा प्लांटर बना दिया और इसमें लगा दिया है मैंने ये रेन लिली का बल्ब। और रेन लिली का बल्ब जो है एक परमानेंट प्लांट है और बरसात में बहुत ही अच्छी जो है फ्लावरिंग भी देता है। यहाँ पर भी मैंने देखिए एक प्लांटर का रूप देने की इसको कोशिश करी है। इसमें मैंने दो बल्ब लगा दिए हैं। ये देखिए इनके जो बल्ब होते हैं ये मल्टीप्लाई होते रहते हैं और ये एक से अनगिनत जो है इसके बल्ब तैयार हो जाते हैं। तो ये पौधा भी आप इस तरीके के waste material के डिब्बे में आराम से लगा सकते हैं। अगला ये देखिए, ये है पाँच लीटर का तेल का डिब्बा। ये देखिए, और इस तेल के डिब्बे में ये मेरा यू फोर मिलिया का प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। आप देखिए कितना खूबसूरत और कितना घना ये प्लांट हो गया है। तो इस तरीके के अगर आपके घर में डिब्बे निकल रहे हैं, ये देखिए ये बहुत मजबूत होते हैं, चार से पाँच साल आराम से ये चलते रहते हैं। तो आप इस डिब्बे को भी मत फेंकिए और आप इनमें कोई भी पौधा आराम से लगा सकते हैं। ये देखिए, ये आधा लीटर की छोटी वाली नन्ही वाली बॉटल है। कल ये मैंने इसकी प्रूनिंग कर दी थी दोस्तों, इसमें लगा हुआ था ये ड्रेसिना का प्लांट। तो इस तरीके के छोटे-छोटे बॉटलें भी आप यूज़ कर सकते हैं, इनमें आप कोई भी पौधा लगा सकते हैं। और ये देखिए, ये दो एक लीटर वाली बॉटलें हैं। ये देखिए इसमें ये मैंने लगा दिया है सेंसिवीरिया की कटिंग और ये मैंने लगाई है इसमें रेन लिली। ये देखिए ये बल्ब के द्वारा लगता है, तो ये एक लीटर की बॉटल है, इसमें भी मैंने रेन लिली लगाया हुआ है। और ये देखिए ये भी एक और नन्ही सी आधा लीटर को की बॉटल है और इसमें भी मेरा लगा हुआ है रियू का प्लांट। देखिए कितनी खूबसूरती के साथ जो है ये रियू का प्लांट इसमें आधा लीटर की बॉटल में ग्रो कर रहा है। तो आप जो है ये इस तरीके की आधा लीटर या आधा इंच वाली बॉटलों को भी मत फेंकिए, आप इनमें कोई भी पौधे आराम से लगा सकते हैं। और ये देखिए मेरे garden में ऐसे दोस्तों बहुत सारी चीज़ें हैं। ये देखिए ये दो लीटर की बॉटल है, इसमें मैंने ये कटिंग लगाई है नाग चंपा की और ये नीचे मैंने कटिंग लगाई है हमारी मॉस रोज़ की। मॉस रोज़ जो है गर्मियों में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देने वाला प्लांट है और बहुत ही सुंदरता के साथ जो है ग्रो करता रहता है। और कितना प्यारा लग रहा है देखिए, कितनी खूबसूरत लग रहा है, हरियाली दे रहा है ये। ये भी देखिए, ये जो आप देख रहे हैं ये है पेंट का डिब्बा और इसमें लगा हुआ है ये हमारा मैक्सिन पिटोनिया का प्लांट। और ये आप देखिए, ये है बेकार का डिब्बा जिसमें मैंने लगा दिया है पर्पल हार्ट का प्लांट। और ये एक दो लीटर की बॉटल है जिसमें मैंने लगाई है एमरस लिली का बल्ब। और ये एक लीटर की बिसलेरी की बॉटल है जिसमें रियू का प्लांट लगा हुआ है। ये दही का डिब्बा है, दही के डिब्बे में मैंने अभी रिसेंटली जो है ये दो बल्ब लगाए हैं। ये दो बल्ब हैं एमरस लिली के और जो कि बहुत अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। और एक ये एक लीटर की बॉटल है और इसमें ये लगा दिया मैंने पर्पल हार्ट का प्लांट जो कि बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। तो आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरे garden में तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारा waste material है। तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Bye friends, thank you.